नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सब का UPSC 360 में आज के क्लास में हम लोग देखने वाले हैं Geography Optional का ये Next Topic Geosyncline, तो चलिए शुरुआत करते हैं देख लेते हैं हम लोग क्या क्या discuss करने वाले हैं, सबसे पहला तो no doubt Geosynclines of course होता क्या है इसका definition हम लोग देखेंगे और हाँ, Geosynclines form कैसे होता है ये चीज आपको मैं Animated Infographics के साथ दिखाने की कोशिश करूँगा Next में हम लोग उसके characteristics basic characteristics क्या होता है ये overall बनते कैसे हैं Geosynclines उनकी formations, Animated Videos दिखाएंगे Next is overall इसके concept का evolution कैसे हुआ और finally Cobers Theory देखो वैसे तो जिफ्टन आप जहां पर भी पढ़ोगे ना ये वाला चीज ये और यहां पर ये चीज आपको पढ़ाए जाता है इसको बहुत समय skip कर दिया जाता है concept के evolution जैसे various geographers ने इस field में आपने क्या क्या concepts दिये जैसे हॉल ले लिजिए डाना ले लिजिए ई हॉग आर्थर होम्स और भी बहुत सारे जैसे जे ड़वू इवेंस स्कुर्ट है ना डस्टर तो इन्होंने बहुत सारे जैसे डस्टर जी ले लिजिए उन्होंने अपना Intercontinental Geosynclinical Theory दिया था उसके बाद Circum Continental और Circum Ocean एक Geosynclinical के बारे में उन्होंने बताया था है ना तो ये सब सब कुछ हम लोग discuss करेंगे and of course Cobras Theory में उन्होंने क्या क्या postulations दिया था examples उनकी कैसे कैसे criticism की गई और overall उनके theories को evolution भी हम लोग proper अंदाजामे करने की कोशिश करेंगे तो चलिए शुरुआत करते हैं तो चलिए शुरुआत करते हैं तो यू के बढ़ने से पहले लेट मी तेल यू दर जिए अगर आगे बढ़ने से पहले let me tell you that geography optional के Hindi as well as English courses दोनों languages में लांच हो चुकी है अगर आपको subscribe करवाना है दोस्तों courses में तो यू कैन डाउनलोड Smart Prangas education app the link to this Smart Prangas education app is given in the description box below so download it now Geo Sync Lines Geo Sync Lines देखिए अभी तक अगर आप Geological History अगर देख ली जागा ना कोई भी continent यह फिर basin का तो देखो initial phase में जो है हमारा दुनिया में जो continent or oceans है उसको दो basic characteristics के feature के उपर में define किया गया था पहला तो है rigid mass और दूसरा geosync line के उपर तो चलो एक एक करके proper तरीके से देखते है rigid mass बोले तो जैसे Canadian shield आपने सुना है ना इसको rigid mass कहा जाता है क्यों क्योंकि कहा जाता है that सबसे पहला जैसे यह continent का बीज है ना continent का nuclei ही वो इस Canadian shield वाले region से ही यहनोंने start हुआ था मतलब इस shield के इस region के थू ही इस पूरा continent का formation हुआ है ऐसा माना जाता है और वो किस theory के आदार पर geosync line के theory में अफकोर्स ही हम लोग पढ़ेंगे तो इसको अगे ancient nuclei ही माना जाता है of the present day continent और यह stable है for the longer period of time in fact बहुत सारे वैसे shields है in fact अगर आप हमारा डेकन लाव प्लेट्यू देख लीजेगा इंडिया पैनिनिसुला का तो वो भी इस अच्छील्ट की कुछ कुछ खासियत है that candian shield जो है यह pre-cambrian era का बना हुआ है ठीक है और यह shield जो है था पहले भी जो है एक mobile zone of water के द्वारा घेरा हुआ था जहां पर समय के साथ साथ बहुत ही जादा sedimentations हुआ और इस sedimentations के साथ जो है geosynclines का formation हुआ था और यह geosynclines मतलब क्या होता है देखो पहले जैसे सोचो यह rigid body I mean landmass है ठीक है यह भी एक rigid landmass है तो geosyncline मतलब होता है धीरे धीरे जो है आपका जाके sediments जमता है और क्योंकि यहाँ पर आपका कदोनों तरफ से compressional forces भी लग रहा है तो यह sediments इतना पास आ जाता है धीरे धीरे यह mountain ranges का हमें formation होता हुआ दिखता है अब यह कैसे होता है अगेन आने वाले slides में हम लोग जरूर देखेंगे तो अगेन बोला गया धाट इस shields के इर्दगिर्ट जो है जो के ancient nuclei थे उसके इर्दगिर्ट एक mobile zone of water था जिसको इन्होंने geosyncline कहा इस theory के आधार पर और यह geosyncline ही जो है आने वाले समय में it got folded into folded mountains range और वो कैसे हुआ by the compressive forces जिसके हम लोग diagrammatic representation आने वाले इसमें देखेंगे अब आ जाते दूसरा geosyncline again geosyncline तो water depredation है जिसको characterize किया जाता है by continuous sedimentation क्यों क्यों कि सोचो यह वाला दोनों land वाज है ठीक है तो यहाँ पर continuously sediment deposit होते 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 और further बाद में compressional forces के कारण जो है यहाँ पर geosyncline होता है basically ठीक है जिसके कारण of course mountain ranges form होते है तो यह जो concept था ना geosyncline का तब के geologist तब के geographers के दवारा यह बिलकुल consensus बन गया था यह जो भी mountains आये थे they came out of geosyncline और rocks जो मिले है mountains में है ना तो of course they were earlier sediments only तो they were some of the other deposited and later on consolidated in sinking seas जिसको हम लोग geosyncline कहते हैं मतलब rocks in the mountains बोला गया या फिर rocks in the rigid mass जो भी बोलिये है ना that is यह वाला जो हम लोगो ना theory लिया ठीक है that though rigid mass के बीच में जो अगर geosyncline बढ़ता है तो यहां पर जो rocks है वो या फिर sediments है वो ultimately धीरे धीरे इड़े deposit होते गए अपर यह कैसे sediments deposit होते गए by the action of fluvial erosion by the action of eolian erosion ठीक है तो यह सब characteristics है जिसके कारण धीरे धीरे जो है आपका you know mountain ranges form होते गए और mountains की अगर height देखी का mountains का thickness देखिएगा जो भी sediments जो कि हम मिलता है इन यंग found young folded mountain जैसे rocks and these rockies and these himalayans है ना तो यहां पर जितने भी सारे sediments आपको मिलता है वो आपको जरूर you know इस चीज का proof भी देंगे ठीक है in fact एक चीज जो पहले बोला गया था वो यह था that geosyncline जो है वो very deep water bodies में form होता है but क्या यह सही है नहीं देखिए actually geosyncline में जितने भी सारे आपको जो यह geosyncline formation होता है या फिर geosyncline के थूँ जो आपका mountain ranges का form होता है उसको जब study किया गया तो उसमें पाए गया बहुत सारे marine fossils और वो marine fossils पाए गया अरे भाईया यह तो marine organisms सिर्फ shallow sea में ही रह सकते हैं यह deep sea में तो रहा नहीं सकते हैं इसका मतलब भूला गया दर भाईया geosyncline जो होगा यह जरूर shallow water bodies में ही form हुआ होगा और क्यों और shallow water bodies का gradual sedimentation के साथ धीरे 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 sedimentation जवाँ होगा और बाद में compressive forces के कारण जो है इस type के mountain ranges का हमें formation होता हुआ दिखा रहा है ठीक है अब इसका animated view देखते हैं देखो मान लो डट यह एक land area जहां पर यह इसका mean sea level है ठीक है अब देखो क्या हुआ इस region से है ना यह जो है rigid land mass और यह भी rigid land mass है तो यहां पर क्या होगा ना नदिया भी बहुत बहेंगी ठीक है layer-1 ठीक है यह जब धीर धीर इधर से भी sedimentation सा धीक है तो एक अलग सा layer आ ठीक है यह उपड़ावाला layer देख रहा है यह अब ये लेकिन gradual process है धीरे-धीरे बर रहा है बर रहा है यह level में तो और भी sedimentations सा है अई सी धीरे-धीरे ठीक है तो यह level जो है बहुत ज़्यादा sediments यहां पर ध्यान दीजेगा, अब मैं क्या बोल रहा हूँ यहां पर, पहले जो कम sediments था, अभी बहुत ज़्यादा sediments जमा हो गया, अब इतना अगर आपके सिर पे अगर सोचो, एक किलो का एक बुक मैं रखो ठीक है, और उसी समय, आपके सिर के उपर मै सो किलो का बुक रखों, तो सो किलो का बुक के भार में आप बैठ जाओगे नीचे, वही चीज इनके भी साथ होता है, क्योंकि इतना जाद उपर से लोड आ जाता है, तो यह जो है, और भी लोड के कारण इसका लेवल और भी नीचे हो जाता है, समझ रहो, मतलब पहले जो पर भी भाकता है, धीरे-दीरे नीचे भी इसका overall जो है depth मीचे आते रहता है, समझ रहो बात, और यह further, further क्या होता है, इसको मैं मिटा दूँगा, तो automatically अपको से समझ में आएगा, रुकिए, तो हाँ गया, हाँ, एक सेकंड, हाँ, तो छोड़ी उसको जाने दीजे, हाँ, तो अचा मिटा ही देता हूं, तो जादा सही रहेगा, ओके, तो देखो, क्या होगा ना, यह तो process आप समझ गया कैसे हुआ, अब क्या होता है, that compressional forces भी लगने लगता है, अर्थ में, है ना, तो उस compressional forces के कारण, यह और भी सिकुरता है, और भी पास में आता है, दोनों लै था, है ना, अब यह continent, जब compressional forces के कारण सामने आ रहा है, तो यह भी जो है, दीले-दीले ऊपर जा रहा है, विजुलाइज कर पार हो आप इसको, और भी यह ऊपर जाएगा, जब और भी compression force लगेगा, जब और भी यह नजदी का रहा है, ठीक है, और यही process है, जो कह है, एक ठीक है, तो anyways, geosyncline के बारे में तो हम लोगो ने देख लिया, अब इसके characteristics features देखते है, देखो, usually, तो geosyncline होता है, यह एक long, एक narrow और एक shallow depression of water होता है, जैसे, जैसे, पहले सोचो, यह हमारा जो इंडिया है, इंडियन पेनिसूला, यह पहले तो नीचे में था, ठीक है, ब मतलब, यहां पर depression बन रहाता, देरे-देरे, ठीक है, और उस depression में gradually, देरे-देर, sedimentation हुआ, और उसके बाद subsistence भी हुआ, subsistence जो हम लोग ने बोला न, यह जब लेवल तो नीचे गिर जाता है, due to excessive load of sediments, है न, वो चीज होने लगया, ठीक है, और उसी से जो है, एक pattern create Of course, यह जो patterns कभी भी, अगर कहीं पर भी create होता है, वो सब समय से नहीं रहता है, throughout the geological history, क्यों? क्योंकि various geological processes होता है, various endogenetic processes होता है, various exogenetic processes होता है, जिसके कारण यह changes होता रहता है, जैसे, आप देख लो, यहां पर mobile zone of water, मतलब geosyncline को बोला गया है, यह एक mobile zone of water है, जिसको border किया जाता है, भाई, दो rigid mass, मैं इसको अपको एक थोड़ा और भी, I mean, इस pattern को, जो characteristics, features में पला, उसको हम लोग थोड़ा visualization करने की कोशिक करता है, जैसे, सोचो, यह एक rigid land mass है, ठीक है, अब देखो, यहां पर reverse के कारण, धीरे-धीरे gradually, आपका sedimentation जम रहा है, दिख रहा है अब यह land mass किया किया, जैसे कि compression force के कारण, मैंने बोला था, और भी यह नजदीक आएगा, ठीक है, तो यह और भी नजदीक आया, यहां पर आया, फिर और भी compression forces लगएगा, तो यह और भी नजदीक आते रहेगा, तो sediments का level भी उपर भागते रहेगा, तो मतलब gradual weight भी बढ का orogenica formations होता हुआ, हमें दिखता है, between, between the rigid masses, इस तोनों को यह वालत दो, इस mass, और इस mass को हम लोग यहां पर rigid mass कहते है, जिसको हम लोग कोबर के, इसमें, full land भी कहते हैं, And guys, this is the end of this part, अगर आपको next part access करना है, तो you can download Smart Rankers Education App, the link to Smart Rankers Education App is given in the description box below, thank you.